हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ मैं सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे सनराइजर हैदराबाद और यहाँ पे लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच ipl का जो मैच नंबर 58 खेला जाएगा। डिटेल में कवर करेंगे, कहीं पे भी वीडियो को स्किप मत करना, बिकॉज आपको मैं इतना कह सकता हूँ कि भाई आपको जो स्टैट्स मिलेंगे ना इस वीडियो में वो एक अलग लेवल के स्टैट्स मिलने वाले हैं। आपके सामने इतनी बढ़िया तरीके से एक एक चीज रखने वाला हूँ कि भाई आप लोग ये कंप्लीट वीडियो देखोगे ना तो आपको किसी भी प्लेयर के बारे में एक परसेंट भी कंफ्यूजन नहीं बनेगा। इस चीज की मेरी पूरी गारंटी रहेगी। बस आप लोग वीडियो कंप्लीट देख लेना, इतना आपको काम करना है, बाकी मैं किसी भी चीज में कोई कमी नहीं रखने वाला। स्टैट्स का लेवल किस प्रकार का रहेगा जब आप लोग ये कंप्लीट वीडियो देखोगे ना तो वो चीज आपको खुद पता लग जाएगी, ठीक है। तो जितनी मेहनत मैंने स्टैट्स पे करी है बॉस वो आपके लिए करी है, तो आप लोगों का भी फर्ज बनता है यार आप लोग वीडियो कंप्लीट देखो और एक एक चीज समझ लो कि किस प्लेयर को टीम में पिक करना और किसको ड्रॉप करना है। लखनऊ की साइड से एक आपको ऐसा प्लेयर मिलेगा जिसको इस मैच में शायद बहुत कम बंदे ट्राई करेंगे, लेकिन वो आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट पिक बन सकता है। क्यों बनेगा, विद स्टैट्स आपको चीजें क्लियर करूंगा। तो कंप्लीट वीडियो देखना दोस्तों, बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना, ठीक है। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, किसी भी मैच की वीडियो अपलोड होगी आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, कोई भी इंफॉर्मेशन या फिर कोई भी वीडियो जो रहेगी वो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है। वीडियो पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि ये जो स्टैट्स मैं आपके लिए कवर करता हूँ ना बॉस, इसमें बहुत ज्यादा मेहनत लगती है। आपका एक लाइक मुझे काफी ज्यादा मोटिवेट करेगा, तो यार वीडियो को लाइक आप लोग जरूर से कर देना। मैच की बात करते हैं, एक बार फिर से बता दूं, हैदराबाद और यहाँ पे भैया लखनऊ के बीच मैच खेला जाएगा। वेन्यू रहेगा राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम, यानी कि हैदराबाद की जो टीम रहेगी इसका होम वेन्यू आपको ये देखने को मिलने वाला है। आगे बढ़ते दोस्तों, यहां से सबसे पहले हम लोग बात करते हैं भाई Telegram Channel के बारे में। अगर आपने हमारे टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े हो, इसी वीडियो के comment सेक्शन प्लस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से Telegram Channel को आप लोग जरूर से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगी, फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट अगर कोई भी चेंज किया जाएगा आपको सिर्फ इसी Telegram Channel पर अपडेट किया जाएगा। तो दोस्तों आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, comment सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे आपको हमारे Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। आगे बढ़ते दोस्तों, यहां से मेन चीज स्टार्ट होगी। देखो अब ना अपनी कॉपी और पेन उठा लो भाई, एक एक चीज जो आपके सामने रखूंगा बहुत बढ़िया तरीके से रखने वाला हूं और आपको सारी चीजें नोट करते हुए चलना है, किस प्लेयर की क्या आपको वीकनेस देखने को मिलेगी, क्या आपको किस प्लेयर की स्ट्रेंथ देखने को मिलेगी। तो एक एक चीज अपनी कॉपी और पेन उठा लो भाई, नोट करते हुए चलना। सबसे पहले वेन्यू की बात करते हैं, राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। टोटल इस वेन्यू पे 69 मैच जो है, 32 विन करे फर्स्ट बैटिंग ने, 36 विन करे सेकंड बैटिंग ने। अब देखो केवल चार मैच का डिफरेंस और चार मैच के डिफरेंस के बेस पे मैं ये नहीं कह सकता कि भाई फर्स्ट बैटिंग को ज्यादा फेवर रहेगा या फिर सेकंड बैटिंग को। जो टीम बढ़िया खेलेगी उसके मैच को विन करने के चांसेस आपको जरूर बढ़िया देखने को मिल जाएंगे। एक मैच यहाँ पे टाई हुआ, एवरेज स्कोर लगभग 160 के आसपास है, जो कि टी ट्वेंटी के हिसाब से एक एवरेज ही स्कोर है। शायद इस वेन्यू पे उतना बड़ा स्कोर आपको बनता हुआ ना दिखे, तो मतलब यहाँ पे बॉलर्स इंपोर्टेंट हो सकते हैं। क्यों हो सकते हैं वो इधर आ जाओ, स्कोरिंग पैटर्न देखोगे तो आपको और तरीके से समझ आ जाएगा। 150 से कम इस वेन्यू पे स्कोर जो है वो 35 बार बना, 190 प्लस यहाँ पे 14 बार स्कोर बना। तो मैक्सिमम टाइम जो चीज देखने को मिली वो ये है कि भैया 150 से कम 35 बार स्कोर बना, मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पे बॉलर्स के लिए हेल्प आपको जरूर देखने को मिलेगी। और दोनों टीम्स जो आपको देखने को मिलेगी ना इस मैच में, उनकी जो बैटिंग वो रिसेंटली उतनी बढ़िया फॉर्म में है भी नहीं। तो स्टार्टिंग में अगर विकेट गिरेंगे ना तो बॉस मैं आपको डेफिनेटली कह सकता हूँ कि टीम्स यहाँ पे फिर बड़ा टोटल शायद आपको लगाती हुई ना दिखे। तो बॉलिंग मेरे हिसाब से इस मैच में आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रोल जरूर प्ले कर सकती है। उसके बाद में आगे बढ़ोगे, रिसेंट मैचेस देख लो, इससे आपको ये चीज क्लियर हो जाएगी कि भाई यहाँ पे अब तक आपको कितना स्कोर देखने को मिला। लास्ट मैच हुआ था चार मई को, केकेआर की टीम ने एक सौ इकहत्तर करे, हैदराबाद ने एक सौ छियासठ बनाई, एक सौ सत्तर का स्कोर मेरे हिसाब से एक एवरेज स्कोर है, क्योंकि भाई टी ट्वेंटी के अंदर आजकल ना दो सौ बीस, दो सौ तीस रन तो नॉर्मल हो रखे भाई, हर मैच में लगभग आपको बनते हुए दिख जाएंगे। उसके बाद में सेकंड मैच देखोगे दिल्ली कैपिटल्स ने एक सौ चौवालीस करे, हैदराबाद वो भी चेज नहीं कर पाई, केवल एक सौ सैंतीस कर पाई थी। थर्ड मैच में देखोगे एक सौ बानवे करे मुंबई ने, हैदराबाद ने एक सौ अठहत्तर करे। इस मैच में जरूर यहाँ पे थोड़ा ठीक ठाक मुझे स्कोर देखने को मिला। फोर्थ मैच में पंजाब ने एक सौ तैंतालीस और हैदराबाद ने एक सौ पैंतालीस बना के चेज किया। तो किसी भी मैच में देखोगे उतना बड़ा स्कोर नहीं बना कि आप लोग दो सौ या फिर एक सौ अस्सी के आसपास का सोच के चलोगे। इस मैच में जरूर मुंबई ने एक सौ बानवे रन करे थे। बाकी के मैचेस में देखोगे फर्स्ट मैच में भी एक एवरेज स्कोर एक सौ सत्तर, एक सौ पैंसठ के आसपास का, सेकंड मैच में तो बहुत कम स्कोर बना, डेढ़ सौ भी नहीं गए। उसके बाद में फोर्थ मैच में भी डेढ़ सौ नहीं गए। तो आपके सामने इतना क्लियर है, एक हाई स्कोरिंग वेन्यू शायद ये देखने को ना मिले, लेकिन भाई कभी ना कभी ना लो स्कोरिंग वेन्यूज के ऊपर भी हाई स्कोर देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि इस वेन्यू पे भी अगर आप लोग देखोगे ना तो यहाँ पे देखो एक बार आपको फिर से रिमाइंड करवा दूं, एक सौ नब्बे प्लस चौदह बार स्कोर बना है, तो मतलब लो स्कोरिंग वेन्यूज पे भी नॉर्मली हाई स्कोर्स बनते हैं, लेकिन भाई थोड़ा सा चांसेस कम रहेंगे, ठीक है, तो गेंदबाजी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है। उसके बाद में हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो यहां से देखो कि दोनों टीम्स के बीच में ज्यादा मैचेस नहीं हुए, सिर्फ दो ही मैच हुए, दोनों मैच विन करे लखनऊ की टीम ने। लास्ट मैच हुआ था सात अप्रैल दो हज़ार तेईस को, सनराइजर हैदराबाद एक सौ इक्कीस, लखनऊ की टीम ने एक सौ सत्ताईस बना के चेज कर दिया था। उसके बाद में सेकंड मैच जो कि दो हज़ार बाईस का मैच है, लखनऊ ने एक सौ उनहत्तर करे, हैदराबाद ने एक सौ सत्तावन करे थे, ठीक है। तो ज्यादा कुछ यहाँ पे देखने लायक है नहीं। उसके बाद में आगे बढ़ेंगे, यहाँ से आपको बता दूं दोस्तों, अगर आपने Vision11 को डाउनलोड नहीं किया तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। मेरे Refer Code के साथ में साइन अप करोगे आपको पांच सौ रुपीज का कैश बोनस मिलेगा, जो कि आप लोग किसी भी कैश बोनस लीग के अंदर हंड्रेड परसेंट यूज कर पाओगे। अब सिर्फ एक ही लीग में आप लोग वो पांच सौ का कैश बोनस यूज नहीं कर पाओगे। देखो लीग्स के ऊपर डिपेंड करता है, किसी लीग में अंदर, अंदर आप लोग टेन परसेंट बोनस यूज कर पाओगे, किसी में आप लोग ट्वेंटी परसेंट कैश बोनस यूज कर पाओगे, ठीक है। क्योंकि इस कैश बोनस को ज्वाइन जो है अप्लाई करने के या फिर भैया यूज करने के अंदर भी लोगों को बहुत सारे कंफ्यूजन बचे हुए हैं, ठीक है। सेकंड इनिंग फैंटेसी आप लोग यहाँ पे खेल पाओगे। फर्स्ट इनिंग में आपकी टीम ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया, कोई दिक्कत नहीं है, सेकंड इनिंग में यहाँ पे जो है आप लोग टीम बना के इजीली खेल सकते हो। उसके बाद में दोस्तों आगे आपको बता दूं, यहाँ से आप लोगों को तीन नए फीचर्स देखने को मिलेंगे, बैटिंग फैंटेसी, बॉलिंग फैंटेसी और यहाँ पे रिवर्स फैंटेसी। ऐसे तीन फीचर्स जो कि मिलेंगे आपको सिर्फ Vision11 पे, बाकी किसी भी अदर प्लेटफॉर्म पे आपको ये फीचर्स देखने को नहीं मिलने वाले। तो ज्वाइन जरूर करना, मस्त मजा आएगा आपको इन तीनों फीचर्स के अंदर खेलने में। उसके बाद में एक सिंगल क्लिक में आप लोग यहाँ पे दो सौ तक इजीली कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। मान लीजिए आपने टीम क्रिएट कर ली और टाइम काफी कम है, तो सिंगल क्लिक करोगे भाई, जितना मर्जी आपको कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है ना आप लोग उतने इजीली कर पाओगे, ठीक है। तो बढ़िया ऐप है दोस्तों, अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लेना। Refer Code के साथ में साइन अप करोगे तो आपको पांच सौ रुपीज का कैश बोनस भी मिल जाएगा। आगे बढ़ते दोस्तों, यहां से सनराइजर हैदराबाद की टीम की बात करते हैं। अनमोलप्रीत सिंह रहेंगे, Abhishek Sharma, Rahul Tripathi, Aiden Markram, Heinrich Klaasen, Glenn Phillips रहेंगे, अब्दुल समद, मार्को यानसेन, विव्रांत शर्मा, मयंक मार्कंडे, भुवनेश्वर कुमार और यहाँ पे टी नटराजन। अब ये जो टीम है हैदराबाद की, ये लास्ट मैच के अकॉर्डिंग है।
इस मैच में हो सकता है टीम्स के अंदर शायद आपको एक दो चेंजेस देखने को भी मिल जाए। हो सकता है अनमोल प्रीत की जगह पे एक बार टीम शायद फिर से मयंक अग्रवाल के साथ में ओपन करवा सकती है। माइनर सम मैं समझूंगा चांसेस, लेकिन बहुत बड़े चांसेस नहीं है। शायद आपको एक बार फिर से अनमोल प्रीत ही शायद खेलते हुए दिखे। अगर परफॉर्मेंस की बात करेंगे, लास्ट मैच में क्लासेन की जो पारी थी प्लस जो भैया 19वीं ओवर में आके हिटिंग करी थी ना गैलन फिलिप्स ने, वो बहुत काम आई थी सनराइजर हैदराबाद की टीम के, क्योंकि लास्ट गेंद जो कि भैया संदीप शर्मा ने वहां पे विकेट लिया था अब्दुल समद का, लेकिन वो गेंद नो बॉल हुई और उसके चलते फिर अब्दुल समद ने लास्ट बॉल पे फ्री हिट पे भैया छक्का मार के टीम को विन करवाया। तो हैदराबाद की जो किस्मत थी ना वो लास्ट मैच में काफी तगड़ी थी। लेकिन इस चीज को जो है हैदराबाद की टीम को हर मैच में ट्राई नहीं करना, क्योंकि ये चीज़ ना काफ़ी इनके लिए दिक्कत खड़ी करेगी। लेकिन इनकी टीम में एक ऐसा प्लेयर है हेनरिच क्लासेन, जो कि भैया टीम के लिए बहुत काम करके जा रहा है। मतलब ऐसी पोजीशन पे बैटिंग करने आता है जहां पे टीम को भैया मान लीजिए दस गेंद में तीस रन की जरूरत है ना, मतलब वो आके ना टीम को एक बूस्ट देके जाता है, ठीक है। कम गेंदों में ज्यादा रन करके देगा ताकि यहाँ पे नीचे वाले जो प्लेयर्स हैं उनके ऊपर थोड़ा प्रेशर ना आए, वो थोड़ा अपना जो गेम रहेगा वो इजीली खेल पाए। तो वो कम यहाँ काम की अगर मैं बात करूँ तो हेनरिच क्लासेन ने बहुत बढ़िया तरीके से किया, दो सौ पंद्रह रन कर चुका है तैंतालीस के एवरेज के साथ में। गैलन फिलिप्स ने भी लास्ट मैच तगड़ी हिटिंग करी थी उन्नीसवीं ओवर में जाके। उसके बाद में देखोगे समद उतने मैं भरोसे लायक प्लेयर नहीं समझता, फिर भी अगर आपको ट्राई करना है तो कर सकते हो। मार्को यानसेन के नाम नौ विकेट है, विव्रांत ने कोई विकेट नहीं लिया, लास्ट मैच ये खेले थे। मयंक मार्कंडे ग्यारह, उसके बाद भुवनेश्वर के नाम नौ विकेट और यहाँ पे टी नटराजन के नाम आपको आठ विकेट देखने को मिल जाएंगे। ये टीम रहेगी यहाँ पे दोस्तों सनराइजर हैदराबाद की। यहाँ से अभिषेक शर्मा इंपॉर्टेंट है, लेकिन लास्ट मैच थोड़ा सा स्लो पारी इन्होंने खेली थी। राहुल त्रिपाठी ने बढ़िया पारी खेली थी, लेकिन इस मैच में ना मिडल ऑर्डर हो सकता है आपको सनराइजर हैदराबाद का फ्लॉप जाता हुआ दिखे। क्यों दिखेगा वो आपको आगे जब स्टैट्स दिखाऊंगा ना वहां पे क्लियर करूंगा, ठीक है। उसके बाद में लखनऊ की टीम की बात करते हैं। मेयर्स के साथ में डीको को ओपनिंग करेंगे, दीपक हुड्डा रहेंगे, Krunal Pandya, Marcus Stoinis, Nicholas Pooran, Ayush Badoni, Swapnil Singh, Ravi Bishnoi, Yash Thakur, Mohsin Khan और यहाँ पे अवेश खान, ठीक है। स्वप्निल की जगह टीम चाहे तो यहाँ पे अमित मिश्रा को वापसी करवा सकती है। और इसके अलावा मुझे कोई चेंजेस नहीं दिख रहे। लास्ट मैच में तगड़ी पारी थी मेयर्स की, तगड़ी पारी थी क्विंटन डिको की। डिको ने एक ही मैच खेला, सत्तर रन की पारी खेली। मेयर्स ने देखोगे साढ़े बत्तीस के एवरेज के साथ में अब तक भैया तीन सौ उनसठ रन कर रखे, ठीक है। दीपक हुड्डा की जो फॉर्म है वो उतनी बढ़िया है नहीं। अब दीपक हुड्डा देखो मैं नहीं कह सकता कि वन डाउन ही बैटिंग करे, भाई कुछ नहीं पता। देखो अगर मैं लखनऊ की टीम की बात करूं, दीपक हुड्डा शायद आपको नीचे भी बैटिंग करते हुए दिख जाए या फिर हो सकता है एक बार फिर आपको वन डाउन बैटिंग करते हुए दिख जाए, तो इनका बैटिंग ऑर्डर बिल्कुल भी श्योर नहीं रहेगा। आपको मैं बिल्कुल जेन्युइन इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, ये चीज आप लोग हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। कुणाल पांड्या क्यों इंपॉर्टेंट रहेंगे इस मैच में, जब आपको आगे मैं स्टैट्स दिखाऊंगा वहां पे आपको क्लियर करूंगा, ठीक है। ग्यारह मैच में एक सौ बाईस रन है, जबकि छह विकेट भी ये निकाल चुके और अभी तो भैया टीम की कैप्टनसी भी करेंगे तो चार ओवर आप लोग लगभग इनके कंफर्म मान के चलो। स्टोइनिस ने पांच इनिंग के अंदर पांच विकेट निकाल रखे हैं, पूरन ने साढ़े चौबीस के एवरेज के साथ दो सौ अड़तालीस रन कर रखे हैं। आयुष बदोनी थोड़ा नीचे बैटिंग कर रहे हैं लेकिन साढ़े छब्बीस का एवरेज, और अगर टीम चाहे अकॉर्डिंग टू परफॉर्मेंस यहाँ पे वन डाउन पे ना दीपक हुड्डा की जगह पे बदोनी को भी बैटिंग करा सकती है, ठीक है। उसके बाद में नीचे आओगे गेंदबाजी सेक्शन में बिश्नोई ने बारह विकेट, यश ठाकुर के नाम पांच, मोहसिन के नाम एक विकेट और यहाँ पे अवेश खान के नाम सात विकेट आपको देखने को मिल जाएंगे। ये टीम रहेगी दोस्तों यहाँ पे लखनऊ सुपर जायंट्स की। चेंज होगा स्वप्निल की जगह पे मिश्रा शायद आपको खेलते हुए दिखे। बड़े चेंजेस की मैं एक्सपेक्टेशंस नहीं रखूंगा।
उसके बाद में इन स्टैट्स की बात करता हूं। देखो ये जो जो स्टैट्स है ना अभी आपके सामने, ये आपके बहुत काम आएंगे, ठीक है। एक एक चीज नोट कर लेना, कौन से प्लेयर की वीकनेस क्या है यानी कि कमजोरी क्या है और कौन से प्लेयर की ताकत क्या है, ठीक है। अच्छे से कवर करूंगा, बस देखते हुए रहना और कॉपी पेन उठा के ना नोट करते हुए चलना। सबसे पहले अभिषेक की बात करते हैं। यहां से देखोगे सबसे पहले जो आपको फोकस करना वो एवरेज के ऊपर फोकस करना। यहां से आपको मैं सारी चीजें क्लियर कर दूंगा। सबसे जो कम एवरेज आपको दिखेगा तेरह का लेफ्ट आर्म चाइना मैन के सामने, लेकिन सामने वाली टीम में कोई भी लेफ्ट आर्म चाइना मैन गेंदबाज है नहीं। उसके बाद लेफ्ट आर्म फास्ट देखोगे बारह का एवरेज है। अब सामने कौन सी टीम है भाई? सामने है लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम। उनकी टीम में जो लेफ्ट आर्म फास्ट गेंदबाजी में आपको मिलेगा ना वो रहेगा मोहसिन खान। मोहसिन खान इनके स्ट्राइकर गेंदबाज रहेंगे, अभिषेक शर्मा ओपन करेंगे, तो भैया अभिषेक को थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन एक चीज आपको जो और ध्यान रखनी है वो ये रखनी है बॉस कि लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने ना सिर्फ पांच ही गेंदें खेली है भाई अभिषेक शर्मा ने। अब पांच गेंदों के बेस पे मैं ये नहीं कह सकता कि भाई लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने अभिषेक शर्मा को कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन एक बार आउट हो चुके हैं तो हो सकता है थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो जाए, लेकिन उतना मैं पांच गेंद के बेस पे नहीं कह सकता कुछ भी। नीचे आओगे पंद्रह का एवरेज आपको मिलेगा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने। सामने वाली जो टीम है लखनऊ सुपर जायंट्स, उनकी टीम में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी में आपको मिलेंगे कुणाल पांड्या। मतलब अभिषेक शर्मा को यहाँ पे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स या फिर ये कहूँ कि भाई कुणाल पांड्या के सामने प्रॉब्लम हो सकती है, तो ये चीज आप लोग ध्यान में रखना। कुणाल पांड्या क्यों इंपॉर्टेंट रहेंगे और स्टैट्स दिखाऊंगा तो भी आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो अभिषेक को थोड़ा सा बच के बैटिंग करनी पड़ेगी कुणाल पंड्या के सामने। अब पंड्या कहां पे गेंदबाजी करना है वो देखने वाली चीज रहेगी। हो सकता है आपको पावर प्ले में दिख जाए या फिर हो सकता है आपको पावर प्ले के बाद भी वो गेंदबाजी करते हुए दिखे। उसके बाद में 19 का एवरेज है यहाँ पे राइट आर्म फास्ट के सामने। लखनऊ की टीम में राइट आर्म फास्ट में आपको सामने अवेश खान मिलेंगे। हो सकता है भाई उनके सामने भी इनका विकेट चला जाए, तो वो भी ध्यान में रखना। लेकिन अभिषेक भी टैलेंटेड प्लेयर है, ज्यादा स्टार्टिंग में बड़ी हिटिंग की कोशिश रहेगी नहीं, तो हो सकता है यहाँ पे अवेश को भी थोड़ा ईजिली निकाल दे, लेकिन कमजोरी आपको साफ साफ दिखेगी। सबसे पहले कुणाल पांड्या के सामने और अवेश के सामने मैं समझूंगा इन दो गेंदबाजों के सामने यहाँ पे अभिषेक के विकेट जाने के चांसेस थोड़े से ज्यादा रहेंगे। उसके बाद में आगे चलते त्रिपाठी की बात करते हैं। इनका सबसे कम एवरेज मिलेगा साढ़े अट्ठारह के आसपास, वो मिलेगा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने। एक बार फिर से कुणाल पांड्या आपको गेम में आते हुए दिखेंगे, क्योंकि सामने वाली टीम में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी में आपको मेन जो गेंदबाज दिखेगा वो कुणाल पांड्या रहेगा, ठीक है, जो कि टीम के कैप्टनसी भी करेगा, चार ओवर कंप्लीट भी करेगा। और त्रिपाठी आएगा वन डाउन बैटिंग करने, तो कुणाल पंड्या को इनको फेस करना पड़ सकता है। खुद कुणाल पंड्या गेंदबाजी मेरे हिसाब से राइट हैंडेड बल्लेबाज के सामने करने जरूर आएंगे, तो विकेट जाने के चांसेस बहुत कहीं ना कहीं बनेंगे। तो यहाँ पे त्रिपाठी को भी थोड़ा सा संभल के बैटिंग करनी पड़ेगी कुणाल पंड्या के सामने, क्योंकि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने इनकी कमजोरी हमें साफ साफ दिख रही है, क्योंकि 170 गेंद में केवल 200 रन से 11 बार अपना विकेट ऑलरेडी दे चुके हैं। उसके बाद में 10 बार आउट जरूर है राइट आर्म फास्ट को, लेकिन एवरेज इकतीस का है, जो कि मेरे हिसाब से बढ़िया। लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने जरूर बीस का एवरेज है, तो मतलब स्टार्टिंग में अगर ये मोहसिन खान को इनको फेस करना पड़े तो वहां पे भी प्रॉब्लम हो सकती है, बट कुणाल पंड्या के सामने इनकी प्रॉब्लम हमें साफ साफ दिखेगी, वो चीज आपके सामने। लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा कि भाई आप लोग इन स्टैट्स के ऊपर जाओगे तो हंड्रेड परसेंट चीजें आपके फेवर में जाएगी, लेकिन सत्तर से अस्सी परसेंट ये चीजें आपके लिए कहीं ना कहीं बहुत बढ़िया काम करके जरूर जाएंगी। उसके बाद में देखोगे एडन मार्करम की बात करेंगे।
सबसे कम एवरेज दिखेगा साढ़े अठारह का, वही एक बार फिर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी। मतलब जो हैदराबाद के बल्लेबाज है स्टार्टिंग के, या फिर मैं कहूँ कि भैया टॉप ऑर्डर के, उनकी जो कमजोरी दिखेगी ना वो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी के सामने आपको मैक्सिमम दिख रही है, क्योंकि तीन बल्लेबाज जो कि मैं आपको कवर कर चुका हूं और तीनों की कमजोरी आपको लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज के सामने दिख रही है। मतलब कुणाल पंड्या गेम में आएंगे और आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक जरूर बनेंगे। तो कुणाल पंड्या मेरे हिसाब से गेम चेंजर पिक हो सकते हैं भाई हैदराबाद के बल्लेबाजों के सामने, ठीक है। तो ट्राई आपको जरूर करना, अकॉर्डिंग टू जो स्टैट्स है वो आपको आप बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते कुणाल पंड्या को अपनी टीम से, ठीक है। उसके बाद में देखोगे तेईस का एवरेज आपको मिलेगा मीडियम के सामने, लेकिन मीडियम जो गेंदबाज रहेगा वो तो आपको हर बल्लेबाज के केस में मिलेगा, उसके ऊपर मैं ज्यादा फोकस नहीं करूंगा। तो इनकी जो मेन कमजोरी तो मुझे दिख रही है वो मेनली तो भैया लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी, बाकी राइट आर्म फास्ट के सामने भी केवल छह का एवरेज है, लेकिन गेंदे साथ खेली है तो उस बेस पे ज्यादा हम लोग इस चीज को जज नहीं कर पाएंगे। तो मेन प्रॉब्लम इनकी रहेगी भैया लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने, यानी कि कुणाल पंड्या के सामने। उसके बाद में हेनरिच क्लासेन, इनके बारे में बता दूं, ये देखो हिटिंग ज्यादा करेंगे, नॉर्मली स्पिन को बहुत बढ़िया खेलते हैं अगर मैं क्लासेन की बात करूंगा, और ये आपको हिटिंग करते हुए जरूर दिखेंगे, किसी के सामने भी विकेट चला जाएगा, किसी के सामने भी रन मार के जा सकते हैं। लेकिन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने इनका जो एवरेज है ना वो आपको तगड़ा मिलेगा भाई, साढ़े चौसठ या फिर ये कहूंगी भाई पैंसठ के आसपास एवरेज है। तो क्लासेन मतलब लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हो या फिर भैया राइट आर्म लेग ब्रेक ही क्यों ना हो, राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने देखोगे तो इनका जो एवरेज है वो लगभग साढ़े अट्ठारह का है। मतलब ऑर्थोडॉक्स को तो बढ़िया खेलेंगे, लेकिन लेग ब्रेक के सामने प्रॉब्लम हो सकती है। लेग ब्रेक में आपको मिलेंगे रवि बिश्नोई, ठीक है। और अगर यहाँ पे चाहे तो भैया अमित मिश्रा को भी टीम खिला सकती है, लेकिन रवि बिश्नोई कंफर्म में खेलेंगे तो राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने क्लासेन की प्रॉब्लम रहेगी, या फिर ये कहूँ कि क्लासेन के विकेट जाने के चांसेस बन सकते हैं, तो रवि बिश्नोई के सामने थोड़ा सा इनको संभल के बैटिंग जरूर करनी पड़ेगी। उसके बाद में यहां से बात करते हैं अब लखनऊ के बल्लेबाजों की। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे क्विंटन डिकॉक के साथ में। इनकी जो कमजोरी आपको दिखेगी वो मुझे कुछ खास नहीं लग रहा, लेकिन लेफ्ट आर्म चाइनामैन के सामने तेरह का है भैया, लेफ्ट आर्म आर्म गेंदबाज के सामने सत्रह का, ये हटा दो, इनके ऊपर आपको ज्यादा फोकस नहीं करना। जो नीचे आप लोगों को दिख रहा है ना, इसमें आपको कहीं पे भी उतनी प्रॉब्लम नहीं दिखेगी। अगर मैं क्विंटन डिकॉक की बात करूं तो मेरे हिसाब से ऐसा कोई गेंदबाज नहीं होगा जो कुछ ज्यादा परेशान कर पाए डिकॉक को। बाकी बल्लेबाज है यार, देखो विकेट जा सकता है, क्योंकि क्रिकेट ऐसा तो हो नहीं सकता कि किसी मैच में विकेट ही ना जाएगा, विकेट जा सकता है बट उतना किसी के सामने खास प्रॉब्लम है नहीं, ठीक है। तो ये आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखना। नीचे चलोगे उसके बाद में मेयर्स की बात करें, मेयर्स बता दूं हिटिंग वाला प्लेयर है, ये किसी की भी पिटाई कर देगा, किसी को भी विकेट थ्रो कर देगा, तो इनके मेरे हिसाब से स्टैट्स उतने काम नहीं, ये प्लेयर आपके लक पे ज्यादा डिपेंड करेगा। मैं आपको जेन्युइन बातें बोलूंगा जो भी बोलूंगा, ठीक है। लेकिन इनका जो एवरेज आपको दिखेगा साढ़े नौ का, ठीक है, वो दिखेगा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने। अब सामने वाली टीम कौन सी है भाई, सामने वाली टीम में आपको मिलेगा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्सी में जो है विव्रांत, ठीक है। और विव्रांत जो कि लास्ट मैच खेले थे, एक्सपीरियंस उनके पास में उतना ज्यादा है नहीं, तो मेरे हिसाब से वो शायद उतना परेशान ना कर पाए यहाँ पे मेयर्स को, तो भैया ये थोड़ी सी प्रॉब्लम रहेगी। लेकिन उनके पास में अभिषेक शर्मा भी है, हो सकता है यहाँ पे अगर हैदराबाद की टीम अगर थोड़ा सा माइंड गेम खेले ना तो मेयर्स के सामने अभिषेक का भी यूज कर सकते या फिर भैया वो यूज कर सकते यहाँ पे विव्रांत शर्मा का, ठीक है। तो बाकी मेयर्स हिटिंग वाले प्लेयर है, विकेट किसी को भी थ्रो कर देंगे, किसी की भी पिटाई कर देंगे। बाकी देखोगे बीस का एवरेज आपको मिलेगा राइट आर्म फास्ट के सामने, मतलब पेस अटैक के सामने। अब सामने जो टीम है भाई हैदराबाद की, उससे उसमें अगर आप लोग देखोगे उतना कोई तेज गेंदबाज आपको नहीं दिखेगा जो कि 140 145 की स्पीड के साथ में गेंदबाजी करे। उमरान मलिक जरूर इनकी टीम है, लेकिन भाई वो उनको खिला नहीं रहे। अगर इस मैच में खिलाएंगे तो यहाँ पे अगर स्टार्टिंग में यूज करेंगे मलिक का यहाँ पे मेयर्स के सामने तो शायद इनको थोड़ी प्रॉब्लम हो। बाकी इनकी जो प्रॉब्लम है वो तो ऑर्थोडॉक्स के सामने है, और ऑर्थोडॉक्स जो गेंदबाज है सामने वाली टीम में वो उतनी क्वालिटी गेंदबाज नहीं है, क्योंकि नए लड़के भाई उनके पास में एक्सपीरियंस थोड़ा सा कम है। उसके बाद में नीचे देखोगे यहाँ पे साढ़े अट्ठारह का एवरेज है, राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने दो सौ उनासी गेंद में केवल दो सौ उनासी रन है, जो कि टी ट्वेंटी के हिसाब से तो बढ़िया स्टेट्स है नहीं, और पंद्रह बार अपना विकेट भी दे चुके। अब राइट आर्म ऑफ ब्रेक में आपको हैदराबाद की टीम में कौन मिलेगा, कोई खास गेंदबाज उनके पास में है नहीं, क्योंकि स्पिन में आपको उनके पास में मिलेंगे सिर्फ भाई मयंक मार्कंडे, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना। उसके बाद में आगे चलते हैं दोस्तों, यहां से बात करते हैं दीपक हुड्डा की। करंट फॉर्म उतनी बढ़िया है नहीं, बाकी देखो थोड़ा सा प्रेशर रहेगा, प्रेशर में रन्स भी आ सकते हैं भाई और प्रेशर में विकेट भी जा सकता है। कमजोरी इनकी दिखेगी साढ़े अट्ठारह की, राइट आर्म मीडियम हटा दो क्योंकि ये आपको हर गेंदबाज बल्लेबाज के केस में मिलेगा। मेन कमजोरी दिखेगी राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने, साढ़े तेरह का एवरेज है। नॉर्मली राइट हैंडेड बल्लेबाज राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाज के सामने अच्छी बैटिंग करते हैं, लेकिन यहाँ पे हुड्डा की हमें कमजोरी दिख रही है राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने। सामने वाली टीम में कोई quality right arm off break गेंदबाज है नहीं, मयंक मार्कंडे उनके मेन स्पिनर हैं, और अगर चाहे यहाँ पे एडन मार्करम जो कि राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करेंगे तो वो भाई देखो हुड्डा के सामने आ सकते हैं, या फिर मैं बात करूं यहां से आप लोगों को एडन मार्करम शायद यहां पे भैया मेयर्स के सामने भी दिख जाए, क्योंकि मेयर्स की कमजोरी भी थोड़ी सी मुझे लग रही है ऑफ ब्रेक के सामने, तो यहां पे एडन मार्करम अगर चाहे तो खुद गेंदबाजी करने जरूर आ सकते हैं दीपक हुड्डा या फिर मेयर्स के सामने, लेकिन चांसेस थोड़े कम रहेंगे क्योंकि मेयर्स तो देखो ओपन करने वाले बल्लेबाज है और स्टार्टिंग में तो मेरे हिसाब से आएंगे नहीं। अगर मैं मार्करम की बात करूं तो दीपक हुड्डा के सामने कहीं ना कहीं चांसेस है, अगर मैं एडन मार्करम चाहे तो एक से दो ओवर भैया गेंदबाजी करने जरूर आ सकते हैं। उसके बाद में देखोगे साढ़े अट्ठारह का एवरेज, इसको हटा दो भाई मीडियम के सामने, बीस का मिलेगा लेग ब्रेक के सामने, इक्कीस का मिलेगा राइट आर्म फास्ट के सामने। मतलब यहाँ पे मयंक मार्कंडे और राइट आर्म ऑफ ब्रेक में जो भी गेंदबाज यूज करेगी हैदराबाद की टीम उसके सामने यहाँ पे प्रॉब्लम जरूर होगी। अगर मैं दीपक हुड्डा की बात करूं, चाहे वो बेशक आपको देखने को मिले भाई एडन मार्करम, ठीक है। नीचे आओगे उसके बाद में बात करते हैं भाई मार्कस स्टोइनिस की। इनके जो स्टैट्स थोड़े से खराब है, वो उतने ज्यादा नहीं है, बाईस का एवरेज है राइट आर्म फास्ट के सामने, पेस के सामने वैसे तो फॉरन प्लेयर है, बढ़िया खेल के जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम मेरे हिसाब से होनी नहीं चाहिए। सामने वाली टीम में उतने कोई खास क्वालिटी जो गेंदबाज है वो भी आपको नहीं दिखेंगे। पेस में आपको सिर्फ मिलेंगे उमरान मलिक, अगर वो खेलेंगे तो भाई आपके काम आएंगे, अदरवाइज वो आपके वैसे भी काम नहीं आएंगे। और फिर इन बल्लेबाजों को शायद राइट आर्म फास्ट या फिर पेस गेंदबाजों के सामने उतनी प्रॉब्लम देखने को ना भी मिले। मार्कस स्टोइनिस वैसे तो थोड़ा सा नीचे बल्लेबाजी करेंगे, हिटिंग पे ज्यादा फोकस रहेगा, किसी के सामने विकेट जा सकता है, मैं एक किसी गेंदबाज का नाम तो ले नहीं सकता क्योंकि थोड़ा नीचे बैटिंग करेंगे, हो सकता है उस सिचुएशन में बैटिंग आए जहां पे इनको सिर्फ हिटिंग करनी पड़े, फिर तो भाई देखो किसी को भी विकेट निकल सकता है, ठीक है। तो वो चीज ध्यान रखना, आपको जो इन्फॉर्मेशन मिलेगी ना दोस्त, आपको बिल्कुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन बताऊंगा, जो चीजें एक्चुअल में होती है ना वो बताऊंगा, फालतू में वीडियो दिखाना या फिर भैया आपको गुमराह करना मेरा फोकस नहीं होता, ठीक है। जो बताऊंगा बिल्कुल जेन्युइन बताऊंगा। आगे देखोगे निकोलस पूरन, अब ये भी देखो नीचे बैटिंग करते हैं, इनका भी जो काम रहेगा वो मेनली तो रहेगा भाई हिटिंग करना, मतलब बड़े रन्स करके देना टीम को कम गेंदों के अंदर। लेकिन इनकी जो कमजोरी है ना वो थोड़ी सी मुझे दिखेगी कहीं ना कहीं लेफ्ट आर्म फास्ट के सामने देखोगे ना आठ गेंद में दो रन है, दो बार आउट हो चुके हैं, लेकिन सिर्फ आठ गेंदे। अब भैया आठ गेंदों के ऊपर तो जज नहीं कर सकते। उसके बाद में पच्चीस का एवरेज जो कि ठीक ठाक है राइट आर्म मीडियम के सामने, बाकी बाईस का एवरेज है राइट आर्म फास्ट के सामने ठीक ठाक है। मेरे हिसाब से उतनी प्रॉब्लम इनको होनी नहीं चाहिए क्योंकि नीचे बैटिंग करने वाले प्लेयर है, मेनली फोकस रहेगा हिटिंग करने पे, ठीक है। बाकी अभी देख सकते हो पूरे स्टैट्स आपको दिखा दिए, अभी यहाँ से असली गेम स्टार्ट होगा। बैट्समैन और बॉलर्स के मैचअप्स की बात करेंगे। अब ये चीज आपको क्लियर करेंगे, जो चीज मैंने आपको पीछे बताई ना वो कितनी एक्यूरेट चीज है, यहां से आपको वो चीज और बढ़िया तरीके से क्लियर होगी। सबसे पहले हैदराबाद के बल्लेबाजों की बात करेंगे, लखनऊ के बॉलर्स के सामने अभिषेक के साथ स्टार्ट करते हैं। कुणाल पंड्या के सामने आठ गेंदें खेली, नौ रन आउट नहीं हुए। अवेश के सामने एक बार आउट हो चुके हैं, ठीक है। अवेश करेंगे राइट आर्म फास्ट क्योंकि भैया अवेश के पास में ना आपको पेस बढ़िया देखने को मिलेगी, ठीक है। एक बार ऑलरेडी आउट हो चुके हैं और छह गेंद में केवल दो रन है, ठीक है। अब इसका जो प्रूफ रहेगा ना वो मैं आपको एक बार चेक करवा दूं ताकि आपको ये पता लग जाए कि भाई आपको वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन मिलती है ना वो बिल्कुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो यहां से एक चीज नोट करोगे ना आप लोग, तो देखो फास्ट के सामने मैं बात कर रहा था, फास्ट के सामने केवल साढ़े उन्नीस का एवरेज। अगर मैं अभिषेक की बात करूंगा तिरासी गेंद में केवल अट्ठानवे रन और पांच बार आउट भी हो चुके हैं। बाकी देखोगे किसी भी गेंदबाज के साथ कंपेयर करके तो सबसे कम है ऑर्थोडॉक्स के सामने। तो मैं आपसे आपको वैसे भी बता चुका कि भाई कुणाल पांड्या हो सके तो इनके सामने आ जाएं गेंदबाजी करने, लेकिन चांसेस थोड़े कम है। मैच आगे जाएगा, अगर स्टार्टिंग में विकेट नहीं जाता तो फिर इनके सामने कुणाल पंड्या का रोल जो रहेगा ना वो इंपॉर्टेंट है। लेकिन कुणाल पंड्या के सामने आने से पहले इनको भैया राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी ना जो है अवेश को फेस करना पड़ेगा। तो पहले तो इनको अवेश के सामने थोड़ा सा बच के बैटिंग करनी पड़ेगी। अब ये चीज मैंने आपको प्रूव भी कर दी कि ये स्टैट्स आपके कितने काम के होने वाले, ठीक है। क्योंकि भाई देखो मैं जो बात करूंगा बिल्कुल जेन्युइन बात करूंगा। उसके बाद में त्रिपाठी, इनकी कमजोरी आपको साफ साफ दिखा दूं। अभी देखोगे एक बार आउट हुए अवेश के सामने, दो बार आउट हुए मार्कस स्टोइनिस के सामने, बिश्नोई के सामने एक बार, कुणाल पंड्या के सामने तीन बार, ठीक है। तीस गेंद में अट्ठाईस रन से तीन बार आउट हो चुके कुणाल पांड्या को, ठीक है। और पीछे आपको क्या बताया कि जो है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने हैदराबाद के जो बल्लेबाज रहेंगे ना टॉप ऑर्डर के तीन से जो चार बल्लेबाज है उनकी कमजोरी आपको लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने दिखेगी, क्योंकि इस केस में भी देखोगे राहुल त्रिपाठी के तो कुणाल पांड्या इनको तीन बार आउट कर चुके। एक बार मैं आपको फिर से चीजें रिमाइंड करवा दूं और आपको ये दिखा दूं, ये प्रूफ कर दूं कि भाई ये स्टैट्स आपके कितने काम के हैं। यहां आओगे राहुल त्रिपाठी पे, अब देख लो यहाँ पे भैया लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स कहाँ दिखेगा, यहाँ पे दिखेगा साढ़े अठारह का एवरेज है। किसी के साथ में भी कंपेयर करोगे ना सबसे कम आपको एवरेज मिलेगा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने। क्यों ये कुणाल पांड्या के सामने भैया नहीं टिक पाएंगे वो चीज अभी आपके सामने, ठीक है। अब मैं ये नहीं कहूंगा कि भाई कुणाल पांड्या विकेट ही निकाल दे, हो सकता है ना भी मिले विकेट, क्योंकि हर मैच में शायद लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स उनको आउट ना भी कर पाए, लेकिन चांसेस कहीं ना कहीं मैक्सिमम बनेंगे। मेरा मेनली फोकस वो है आपको ये समझाने का, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। कुणाल पंड्या इनको तीन बार आउट कर चुके, यश ठाकुर एक बार, रवि बिश्नोई एक बार, मार्कस स्टोइनिस दो बार और यहाँ पे भैया अवेश खान एक बार। मतलब हर गेंदबाज को अपना विकेट थ्रो किया, तो कहीं ना कहीं इस मैच में राहुल त्रिपाठी के चलने के चांसेस मुझे थोड़े से कम दिखेंगे। वैसे भी ये विकेट जो रहेगा थोड़ा सा बॉलर्स को हेल्प कर सकता है। उसके बाद में मार्करम की बात करेंगे, ये भी कुणाल पंड्या के सामने दो बार आउट हो चुके। वीडियो को पीछे लेकर लेके जाओगे ना एक बार फिर से वो पीछे वाले स्टैट्स देखोगे तो आपको काम, जो कमजोरी रहेगी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने क्लियर दिखेगी मार्करम की, और यहाँ पे कुणाल पंड्या ने इनको दो बार आउट कर भी रखा है। तो ये चीज मेरे हिसाब से अभी आपके सामने क्लियर है क्यों कुणाल पंड्या इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए बन सकते हैं। उसके बाद में नीचे देखोगे क्लासेन, इनकी कमजोरी आपको दिखाई थी, किसी के सामने उतनी प्रॉब्लम है नहीं। बाकी अगर मैं बात करूं लखनऊ की टीम में ऐसा कोई गेंदबाज है नहीं जिनको इन्होंने ज्यादा फेस किया हो। अवेश खान के सामने आठ गेंदें खेली दस रन से, ठीक है। तो हैदराबाद के मेन जो टॉप ऑर्डर के चार बल्लेबाज है सबके स्टैट्स आपके सामने है। उसके बाद बात करते हैं लखनऊ के बल्लेबाजों के मैचअप्स की। सबसे पहले डीको के साथ स्टार्ट करेंगे। कोई भी यहाँ पे देखोगे हैदराबाद का गेंदबाज जब तक यहाँ पे डीको को आउट नहीं कर पाया, तो क्या रीजन है भैया डीको के इंपॉर्टेंट रहेंगे। वो पीछे भी आपको बताया था डीको के स्टैट सबके सामने बढ़िया है, चाहे वो किस भी टाइप का गेंदबाज हो, उतना ज्यादा परेशान इनको नहीं कर पाता, बट विकेट जा सकता है। मैं ये नहीं कहूंगा कि भाई विकेट ही नहीं जाएगा, देखो आउट ये भी होगा क्योंकि है तो इंसान, ठीक है, है तो क्रिकेटर, आउट तो ये भी हो सकता है, बट कोई ऐसा गेंदबाज नहीं है जो ज्यादा प्रॉब्लम इनके लिए खड़ी कर पाए। उसके बाद में मेयर्स देखोगे ये भी किसी के सामने आउट नहीं हुए, लेकिन भाई ये हिटिंग करने वाला प्लेयर है, ये किसी को भी विकेट थ्रो कर देगा, वो थोड़ा सा देख लेना। उसके बाद में आगे बढ़ते यहां से बात करते हैं दीपक हुड्डा की। इनका बैटिंग ऑर्डर फिक्स है नहीं, किसी भी पोजीशन पे इनको बैटिंग में प्रमोशन मिल सकता है या फिर डिमोशन मिल सकता है। उसके बाद देखोगे अभिषेक के सामने एक बार आउट है जो कि भैया जो है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करेंगे, और ये चीज मैंने आपको पीछे बताई भी है कि भैया इनके सामने क्यों यूज कर सकते हैं भैया, ठीक है। उसके बाद में मलिक के सामने एक बार और यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार के सामने एक बार। मार्कस स्टोइनिस देखोगे नटराजन के सामने एक बार आउट हुए, बाकी कुछ इनके जो स्टैट्स हैं उनके अंदर देखने लायक चीज है नहीं। उसके बाद में निकोलस पूरन की बात करते हैं, इनके स्टैट्स में भी कुछ खास है नहीं क्योंकि ये भी किसी भी हैदराबाद के गेंदबाज को अब तक आउट नहीं हुए। तो देखो पूरे मैचअप्स मैंने आपको दिखाए, जो एक्स्ट्रा स्टैट्स है वो भी आपके लिए मैं कवर कर रहा हूँ, और ये एक एक चीज आपके बहुत काम आएगी जब आप लोग टीम सेट करोगे। एक एक चीज ना भाई देखो नोट कर लिया करो, क्योंकि मैं इन स्टैट्स के पीछे मेहनत इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप लोगों की मैक्सिमम हेल्प हो जाए। अब यहाँ से देखोगे मेरी जो डेमो टीम है, देखो फिर से मैं रिपीट कर दूं, ये मेरे सिर्फ डेमो टीम है। अब यहाँ पे आपको एक बड़ा प्लेयर देखने को नहीं मिलेगा जिसका नाम रहेगा कुणाल पंड्या। इस टीम में आपको कहीं पे भी नहीं दिखेगा क्योंकि मैं इस टीम में थोड़ा सा कंफ्यूज हूं और इतना मैं श्योर हूं कि कुणाल पंड्या मेरी फाइनल टीम में आपको जरूर देखने को मिलेंगे, जो टीम आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पे मैं प्रोवाइड करवाऊंगा, ठीक है। तो इस टीम में आप लोग कुणाल पंड्या ऐड कर लो अपने अकॉर्डिंग किसी भी प्लेयर की जगह पे, ठीक है। बाकी ये मेरी डेमो टीम है सिर्फ, ये फाइनल टीम नहीं है। क्विंटन डिकॉक, क्लासेन, आयुष बदोनी को मैंने लिया क्योंकि भाई देखो दीपक हुड्डा और बदोनी इनमें से किसका बैटिंग ऑर्डर ऊपर रहेगा यार वो मेरे हाथ में है नहीं, मैं इन दोनों के बैटिंग ऑर्डर में थोड़ा कंफ्यूज हूं, तो मैं थोड़ा सा सेफली जा रहा हूं यहाँ पे बदोनी के साथ में। त्रिपाठी रहेंगे, अभिषेक रहेंगे, मार्करम रहेंगे, मेयर्स रहेंगे, मार्कस स्टोइनिस, भुवनेश्वर कुमार, मयंक मार्कंडे और रवि बिश्नोई। अब यहाँ पे देखो त्रिपाठी के आंकड़े थोड़े खराब है, चाहो रिस्क ले सकते हो त्रिपाठी को टीम से ड्रॉप करके। देखो भाई मैं एक चीज आपको बता दूं, मैं अकॉर्डिंग टू स्टैट्स बातें करता हूं, हो सकता है किसी मैच में स्टैट्स के बेस पे चीजें ना भी जाएं और आप लोग जो रिस्क लो वो शायद आपके फेवर में ना जाके भाई आपके अगेंस्ट भी चला जाए, लेकिन आपको देखो भरोसा करना पड़ेगा, ठीक है। अब है तो क्रिकेट यार हो कुछ भी सकता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू स्टैट्स मैं आपको सारी चीजें यहाँ पे कवर करने की कोशिश करता हूँ। अब रिस्क तो बॉस आपको लेना पड़ेगा अगर आप लोग फैंटेसी खेल रहे हो, ठीक है। सेफ जाके सिलेक्शन बेस भी टीम बना रहे हो ना तो सेफ तो आप लोग वैसे भी नहीं हो, तो ये आप लोग हमेशा ध्यान में रखो। कैप्टनसी मेरी मार्करम को है, वाइस कैप्टनसी मेरी डिकॉक को है, लेकिन मैं यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ भाई कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की, ठीक है। इसीलिए आपको बोला हूं कि ये सिर्फ डेमो टीम है, ये फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम समझ के मत चिपका देना। बड़े चेंजेस आपको इस टीम में क्या मिलेंगे, सबसे पहली चीज कुणाल पंड्या के साथ में मैं हंड्रेड परसेंट जाऊंगा, ये चीज मैं आपको पहले क्लियर कर दूं, ठीक है। इस टीम में कुणाल पंड्या मैं ऐड करूंगा। ड्रॉप किसको करूंगा वो भैया टॉस के बाद में डिसाइड करूंगा।
हो सकता है कैप्टनसी में मार्करम पे भी ना रखूं, इनको भी हटा दूं कैप्टनसी से, अदर किसी प्लेयर पे कैप्टनसी कर दूं, तो ये ध्यान में रखना, ठीक है। तो ये दो बड़े चेंजेस मैं करने वाला हूं इस टीम में, जो आपको मैं पहले के लिए कर रहा हूं, कभी आप लोग इस टीम को फाइनल टीम समझ के चिपका दो। अदर ऑप्शंस की बात करें, मार्कस स्टोइनिस है, काइले मेयर्स है, उसके बाद में त्रिपाठी, क्लासन, मयंक मार्कंडे, रवि बिश्नोई, ये दो आपके लिए थोड़ा सा रिस्की पिक्स रहेंगे। बाकी कुणाल पांड्या को भी चाहो तो आप लोग अपनी टीम में एज ए डिफरेंशियल इस मैच में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, जो कि आपके लिए यूनिक पिक रहेंगे, आपके फेवर में भी जा सकती है, आपके अगेंस्ट भी जा सकती है, बट रिस्क तो लेना पड़ेगा। तो ये मेरे सिर्फ डेमो टीम है दोस्तों, बट जो फाइनल टीम रहेगी वो आपको मिलेगी सिर्फ हमारे Telegram Channel पर। ये हमारा Telegram Channel है, तो जरूर आप लोग यार ज्वाइन कर लेना। Telegram Channel का जो लिंक रहेगा ना वो आपको नीचे comment सेक्शन प्लस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे मिलेगा, तो वहां से ज्वाइन कर सकते हो। फाइनल टीम जो रहेगी मेरी वो आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पे मिल जाएगी। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आया ना तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि इन स्टैट्स पे बहुत ज्यादा मेहनत लगती है और आप लोगों से सिर्फ एक लाइक चाहिए और सिर्फ एक सब्सक्राइब चाहिए अपने लिए, बस इतना ही बहुत है, क्योंकि आप लोगों का प्यार और समर्थन मिलता रहे ना तो मेहनत हम लोग करने के लिए बिल्कुल तैयार है, ठीक है। तो वीडियो को पसंद आया तो यार लाइक जरूर करना और चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना। किसी भी मैच की वीडियो आपको बिल्कुल मिस नहीं करनी है। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।